तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube चैनल में जिसका नाम है guide of mad. मैं हूं आप लोगों का दोस्त अभिषेक और आज की वीडियो है बहुत स्पेशल। इसमें मैं आप लोगों को समझाऊंगा एक स्पेशल ट्रिक जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे बहुत सारे नामों को आप लोग कर सकते हैं अलग-अलग कॉलम में सेपरेट। यानी कि अगर आपको First Name अलग करना है, आपको मिडिल नेम अलग करना है और आपको Last Name अलग करना है तो आप कैसे करेंगे अलग। और इस तरीके को सीखने के बाद आप इसे कहां-कहां यूज कर सकते हैं, किस-किस डेटा पर आप इसे अप्लाई करते हैं, ये भी मैं आपको इसे बताऊंगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और हाँ दोस्तों, एक छोटी सी बात और बोलना चाहूंगा, वीडियो में मिलेगा आप लोगों को एक स्पेशल ट्रिक। वो ट्रिक आपको मैं कहीं पर भी वीडियो में दिखा सकता हूं, इसलिए प्लीज वीडियो में बने रहिए आप लोग मेरे साथ। और वो ट्रिक बहुत ही कमाल का होगा आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोग उसे काफी जगह यूज कर सकते हैं। वो स्पेशल ट्रिक आप लोगों को सीखना है इसी वीडियो में, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि वो वीडियो के किसी भी पोर्शन पर हो सकता है। तो प्लीज बने रहिए मेरे साथ वीडियो में और देखते रहिए guide of mad चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और आपको सिखाते हैं वो ट्रिक।
दोस्तों चलिए बात करते हैं आज के कॉन्सेप्ट की। और आज का कॉन्सेप्ट आप लोगों को जैसा कि मैंने बताया था कि हम लोग ढूंढेंगे first name, middle name, last name. इसको ढूंढने का क्या तरीका है, किस तरीके से आप इसे ढूंढ सकते हैं, ये मैं आज इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आप देखिए, सबसे पहले आप बात करें आप First Name की। अगर First Name को आपको ढूंढना है तो आपको एक शॉर्टकट तरीका यूज करना होगा। दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट होता है जिसे बोलते हैं Flash Fill. अगर आप लोग यहाँ पे अपना नाम लिख देते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे अपना नाम लिख दिया है जो कि फर्स्ट लेटर था यहाँ पर इस करेक्टर का, तो इस करेक्टर का जो फर्स्ट लेटर था जो मैंने यहाँ पे लिख दिया फर्स्ट वर्ड अभिषेक, वो यहाँ पे टाइप कर दिया। उसके बाद जैसे ही एंटर किया उसके बाद मेरे को करना है कंट्रोल ई। जैसे ही मैंने कंट्रोल ई किया आप देख सकते हैं सारे के सारे नाम ऑटोमेटिकली यहाँ पर फिल आउट हो चुके हैं। तो दोस्तों ये एक सिंपल ट्रिक होती है, लेकिन ये ट्रिक काम नहीं करती है कई बार। आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे मैं अगला सेल जो है यहाँ पर लिख देता हूँ जायसवाल, और यहाँ जायसवाल लिखने के बाद अगर मैं करता हूँ इसे, अ, यहाँ पर करके कंट्रोल ई, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये काम नहीं कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर जायसवाल तो आ रहा है लेकिन उसका मिडल नेम नहीं आ रहा है। और यहाँ पे अगर Last Name में करेंगे तो वहां पर भी सेम आ जाएगा, यानी जो मिडल नेम है कुमार और नितिन, ये दोनों ही इनमें कवर नहीं हो रहे हैं। तो ये एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है कि अगर Flash Fill यूज करें तो हम लोग इसे नहीं कर सकते। लेकिन अगर मान लीजिए Flash Fill का एक और नुकसान आप लोग को देखने को मिल सकता है। मान लीजिए अगर आप यहाँ नाम चेंज करते हैं, सपोज करिए मैं यहाँ पर, अ, नाम अभिषेक के बजाय यहाँ पर अभिनव जायसवाल कर देता हूं, तो यहाँ पर अगर मैं नाम चेंज कर दूं तो ये नाम ऑटोमेटिकली नहीं बदलेंगे। तो ये भी एक फॉल्ट है। अगर मैं इस चीज का यूज करता हूं यानी Flash Fill का मैं इस्तेमाल करता हूं तो यहां पर इन नाम चेंज नहीं होंगे। दोस्तों तो इसके लिए क्या तरीका है और किस तरीके से हम लोग ऐसा एक फॉर्मूला बना सकते हैं कि आप चाहें तो एक बहुत बड़ी शीट पर, बहुत बड़े डेटा में आप चाहें तो नाम को चेंज कर सकते हैं और ऑटोमेटिकली इसे बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या तरीका है इसके लिए। आप देखिए यहाँ पर आपको फॉर्मूला जो यूज करना है, Function जो यूज करना है, जिसका नाम है Left. आप देख सकते हैं यहाँ पर Left का एक सिंटेक्स आ रहा है जिसमें बोला गया है टेक्स्ट और नंबर ऑफ कैरेक्टर। अब आपको पता है कि टेक्स्ट तो आपका ये है, लेकिन कितने कैरेक्टर चाहिए आप लोग यहाँ पे बताइए। तो आप लोगों को बताने हैं कि कितने नंबर ऑफ कैरेक्टर चाहिए। मुझे यहाँ पर नंबर ऑफ कैरेक्टर कितने चाहिए। अभी देखिए यहाँ पर नंबर ऑफ कैरेक्टर अगर आप देखें तो एक दो तीन चार पांच छह सात, सात नंबर ऑफ कैरेक्टर्स यहां पर हैं। तो अगर आप यहां पे सेवन लिखेंगे और आप एंटर करेंगे तो आपका आंसर तो आ जाएगा, लेकिन अगर इस, आप इस फॉर्मूले को ड्रैग करते हैं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा बाकी सेल्स में, क्योंकि बाकी सेल्स में जो है सात कैरेक्टर्स नहीं है, किसी में तीन है, किसी में चार है, किसी में दो हैं, तो कैरेक्टर्स बदल रहे हैं। इसका मतलब आपका ये जो सात कैरेक्टर का पॉइंट है ये काम नहीं करेगा। अब दोस्तों इसके लिए क्या कोई तरीका है कि जो सात कैरेक्टर है आपको ऑटोमेटिकली अपने आप ही आए? अब आपको इसके लिए सोचना पड़ेगा कुछ ऐसा जो सभी में है कॉमन। अगर आप देखें तो सभी में एक चीज है जो कॉमन है, वो है आपका स्पेस। तो अब यहां पर बात यह आती है कि आपको देखना है कि कौन-कौन से स्पेस कॉमन है। तो आप देख सकते हैं यहां पर मैंने एक कॉलम क्रिएट किया है फर्स्ट स्पेस और एक कॉलम क्रिएट किया है सेकंड स्पेस का। अब ये कॉलम मेरे हेल्पिंग सेल्स हैं, आप चाहें तो ये कॉलम क्रिएट करें, आप चाहें तो इन कॉलम को बिना क्रिएट किए भी कर सकते हैं। तो ये हेल्पिंग सेल है, तो आपको बोला जाएगा तो ही कॉलम्स क्रिएट होंगे, अदरवाइज आप बिना कॉलम क्रिएट किए भी फॉर्मूला लगा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हेल्पिंग सेल में अगर मैं फर्स्ट स्पेस निकालने की बात करता हूं तो find का फॉर्मूला मुझे यूज करना पड़ेगा। अगर मैं find का Function यूज करता हूं तो मुझसे ये सवाल पूछता है कि आपको find टेक्स्ट क्या find करना है। तो आपको find करना है, इन्वर्टेड कॉमा में आप लिख दीजिए स्पेस, और यहां पर आप देख सकते हैं आपको स्पेस ढूंढना है। कॉमा लगाइए और बताइए कि आपको ये टेक्स्ट कहां ढूंढना है। तो हमने कहा हमें ये टेक्स्ट इस सेल में ढूंढना है। कॉमा लगाइए और फिर आपसे पूछता है कि स्टार्ट नंबर, यानी आप इसे ढूंढना कहां से स्टार्ट करेंगे। तो हम लोग इसे ढूंढना शुरू करेंगे नंबर वन से, यानी आप एक दो तीन चार पांच यहां से गिनना शुरू करेंगे, यानी जब भी कोई काउंटिंग आपकी होगी तो वो एक से ही होगी, चाहे कोई भी सेल हो। तो यहां पर आप लिख देंगे वन बाय डिफॉल्ट। तो यहां पर आप लोग देखें तो ये एट करेक्टर आपको दिखाई दे रहे हैं, और अगर आप इसे ड्रैग करते हैं तो यह आपको बता देता है कि किस किस जगह पर आपका फर्स्ट स्पेस है। दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीका है, इसमें आप लोगों ने फर्स्ट स्पेस आराम से पता लगा लिया। लेकिन दोस्तों अगर बात करें सेकंड स्पेस की, तो यहां पर आप लोगों को प्रॉब्लमेटिक हो सकता है कि आपको सेकंड स्पेस कैसे ढूंढना है। तो आइए देख लेते हैं एक बार सेकंड स्पेस। इसमें भी आपको find ही करना है, लेकिन क्या find करना है, स्पेस find करना है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कहां find करना है, यहां पर इस टेक्स्ट के अंदर find करना है। और आपको यह देखना पड़ेगा कि जो स्टार्ट नंबर है वो कहां से है। यहां पर यह जरूरी चीज है कि स्टार्ट नंबर कहां से हो। लेकिन आप देखें यहाँ पर अगर आप स्टार्ट करते हैं, सपोज करिए आपने स्टार्ट कर दिया वन से, तो वो हमेशा यही स्पेस रीड करेगा, यानी फर्स्ट स्पेस ही रीड करेगा। तो आपको स्टार्ट वहाँ से करना है जहाँ से आपका फर्स्ट स्पेस खत्म हुआ और उसके बाद जहाँ से आपका करेक्टर स्टार्ट हुआ। यानी कि अगर आप दूसरी लाइन में देखें तो यहाँ पर आपको राज दिख रहा है और राज के बाद जो अगला करेक्टर है वो स्पेस है, यानी फोर्थ लेटर के बाद फिफ्थ लेटर से आप लोग Count करना शुरू करना करने वाले हैं। तो इसका मतलब आपको लिखना पड़ेगा फोर लेटर, फोर लेटर यानी first space, first space plus one, यानी आपको काउंटिंग करनी है पाँचवें नंबर से। तो आप लोग ये बोल सकते हैं कि फर्स्ट स्पेस में अगर आप एक जोड़ दें वहीं से आपको काउंटिंग स्टार्ट करनी है गिनने की, यानी आप अपना सेकंड स्पेस कहां से गिनना शुरू करेंगे, जहां पर आपका फर्स्ट स्पेस खत्म होगा और उसके बाद जहां से आपका अगला कैरेक्टर स्टार्ट होगा वहीं से आप गिनना शुरू करेंगे अपना सेकंड स्पेस। तो यही चीज मैंने यहां पर करी है जिसमें मैंने फर्स्ट स्पेस का इस्तेमाल किया है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर इसमें क्योंकि फर्स्ट स्पेस नहीं था इसलिए इसने मेरे को एरर दिया, और जहां जहां इसने फर्स्ट स्पेस निकाला वहां देखिए इसने first space sorry second space निकाला, यहां पर इसने आंसर दे दिया है। दोस्तों यहां पर एक और हेल्पिंग सेल की जरूरत है हमें, और वो है लेंथ। ये क्यों है मैं आपको अभी बताऊंगा। तो लेंथ फॉर्मूला आप लोग यूज कर सकते हैं इस पूरे कैरेक्टर को गिनने के लिए कि आपका ये जो करेक्टर है वो कितने डिजिट का है और कितने इसमें शब्द हैं। तो यहां पर आप इस पे क्लिक करिए और जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको ये बता देगा कि इसमें कितने करेक्टर हैं आपके पास। तो आप देख सकते हैं सभी में मेरे को करेक्टर्स पता चल चुके हैं कि इसमें कितने करेक्टर्स हैं और आपको प्रॉपर तरीके से दिख रहा है। अगर आप इसे चेंज करते हैं दोस्तों, एक और चीज, अगर आप इसे चेंज करते हैं तो यहां पर वो चीजें भी चेंज होंगी, आप लोग ये देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने यहां पर नाम बदला कृष्ण कुमार, और कृष्ण कुमार जैसे ही मैंने लिखा तो आप देख सकते हैं यहां पर भी चेंजेस होने शुरू हो गए। अब दोस्तों इसका इस्तेमाल मैं First Name निकालने के लिए कैसे करूंगा, आइए देख लेते हैं। दोस्तों यहां पर मैं यूज करूंगा Left फॉर्मूला, और जैसे ही मैंने यहां पर Left फॉर्मूला यूज किया आप देख सकते हैं यहां पर पूछेगा टेक्स्ट। टेक्स्ट में आप लोग देखें यहां पर टेक्स्ट आपका ये है, कॉमा नंबर ऑफ कैरेक्टर की बात करते हैं तो नंबर ऑफ कैरेक्टर उतने चाहिए जहां पर आपका फर्स्ट स्पेस खत्म होता है। तो बेसिकली फर्स्ट स्पेस तक आपको कैरेक्टर चाहिए, यानी आपको आठ नहीं सात कैरेक्टर चाहिए। तो आठ नहीं सात कैरेक्टर चाहिए तो आपको क्या करना होगा, आपने फर्स्ट स्पेस तक के कैरेक्टर ले लिए, लेकिन आप उसमें से एक घटा दीजिए, क्योंकि जो कि आपका आठवां जो कैरेक्टर है वो स्पेस है, और आपको कितने कैरेक्टर चाहिए, आपको चाहिए सात कैरेक्टर। तो आप एंटर कीजिए, आपका आंसर यहां पर आ जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर बहुत सिंपल तरीके से आपका फर्स्ट स्पेस का इस्तेमाल करके हम लोगों ने ये आंसर निकाल लिया। तो आप चाहें तो यहां पर फर्स्ट स्पेस का जो ये जो फॉर्मूला है इसकी जगह पर पुट कर सकते हैं। मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर ये फॉर्मूला आप लोग कॉपी करके क्या कर सकते हैं, इसकी जगह पर, यानी ये जो E2 जगह आपने दी है जिसमें आप लोगों ने उस सेल का रेफरेंस दिया है, आप इधर अगर पेस्ट कर दें तो आपको उस सेल की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, यानी आप इस हेल्पिंग सेल को चाहें तो रखें और ना चाहें तो इसे रिमूव भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए देखते हैं मिडिल नेम कैसे निकलेगा। दोस्तों मिडिल नेम निकालने के लिए आप लोगों को ध्यान ये रखना है कि आपका मिडिल नेम शुरू कहां से होगा। तो चलिए यहां पर लगेगा फॉर्मूला that's called mid. आप लोग यहां पे फॉर्मूला लगाएंगे mid, और जैसे ही आप mid लगाएंगे तो उसका सिंटेक्स है टेक्स्ट। तो आप देख सकते हैं यहां पर आपको टेक्स्ट मिला तो ए टू टेक्स्ट है और स्टार्ट नंबर, अब स्टार्ट नंबर कहां से होगा ये देखना बहुत जरूरी है। आप देख सकते हैं यहां पर ये स्टार्ट होगा, किस करेक्टर से स्टार्ट होगा, स्टार्ट होगा यहां पर अगर दूसरे नाम में आप देखें तो स्टार्ट होगा आपके पास फर्स्ट स्पेस के बाद वाले करेक्टर से। तो इसका मतलब फर्स्ट स्पेस के बाद वाला करेक्टर कैसे आएगा, अगर मैं कहूं तो फर्स्ट स्पेस आपका आठवें नंबर पर है और प्लस वन कर दिया जाए तो ये नौवां करेक्टर आ जाएगा। यानी कि जब भी काउंटिंग होगी आपकी मिडल की तो वो फर्स्ट स्पेस के बाद वाले करेक्टर से काउंटिंग होगी। तो अगर आप देखें यहां पर दूसरे वाले नाम में, क्योंकि पहले वाले नाम में तो मिडल नाम है ही नहीं, तो यहां पर राज वाली बात करें तो यहां पर राज देखिए, राज के बाद फर्स्ट स्पेस है और यहां पर चौथे नंबर पर जब फर्स्ट स्पेस आएगा तो उसके बाद एक जोड़कर आप वहां से गिनना शुरू करेंगे मिडल वर्ड को और मिडल वर्ड को गिनेंगे। अब वो वर्ड कहां तक होगा ये आपको पता लगाना है। तो वो वर्ड कहां तक होगा तो ये देखना जरूरी है, बीच के कितने करेक्टर आ रहे हैं उसमें आप चेक करिए। आपको पता है कि बीच के जो आपके करेक्टर आ रहे हैं वो है पांच। तो पांच करेक्टर अगर आपको चाहिए तो आपको आंसर कुछ इस तरीके से निकालना होगा कि आप यहां से जो सेकेंड स्पेस है उसमें से आप फर्स्ट स्पेस माइनस कर दीजिए, कि जैसे ही आप सेकेंड स्पेस में से फर्स्ट स्पेस घटा देते हैं तो आप देखेंगे जो करेक्टर बचा वो बीच का ही करेक्टर बचेगा। अब इसमें आंसर क्यों नहीं आया, क्योंकि इसमें फर्स्ट स्पेस था ही नहीं, और आप देखें जिसमें आपका फर्स्ट स्पेस होगा वहां पर आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर आपका आंसर इसलिए आ गया क्योंकि आपका मिडिल नेम था, और यहां पर आंसर इसलिए नहीं आया क्योंकि मिडिल नेम नहीं था। अब दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि ये एरर आपके पास ना आए तो आप एक और तरीका यहां पर यूज कर सकते हैं। आप लगा सकते हैं एक फॉर्मूला जिसका नाम है इफ एरर। तो यहां पर आपको वैल्यू में रखना है इसको, और यहां लास्ट में लगाइए एक कॉमा, और कॉमा लगाने के बाद वैल्यू अगर एरर आती है तो आपको बताना है कि अगर एरर वैल्यू आए तो यहां पर आप लोग मेंशन कर दें इन्वर्टेड कॉमा में डैश और डैश मेंशन करके एंटर कर दें। तो आप देख सकते हैं जहां पर आपको एरर मिला वहां पर डैश आ गया, और जहां एरर नहीं था वहां पर आपको नाम दिखाई दे रहा है, मिडल नेम दिखाई दे रहा है। दोस्तों इसी तरीके से बात करें Last Name की, तो Last Name को भी कुछ इसी तरीके से हम लोग को करना पड़ेगा। और अगर मैं Last Name को यूज करता हूं तो इसके लिए मुझे फॉर्मूला Function यूज करना पड़ेगा। इसका Function का नाम है right, और right function को इस्तेमाल करते हुए मैं यहां पर कहूंगा टेक्स्ट, तो मेरा टेक्स्ट रहेगा ये। और अगर देखें टेक्स्ट में नंबर ऑफ कैरेक्टर की अगर आप बात करें तो नंबर ऑफ कैरेक्टर्स होंगे, आप देखिए यहां पर अगर आप देखें तो नंबर ऑफ करेक्टर अगर दूसरे फॉर्मूले की बात करें तो दूसरे फॉर्मूले में नंबर ऑफ करेक्टर होंगे टोटल करेक्टर में से अगर आप सेकंड स्पेस को घटा देते हैं तो आपका जो करेक्टर बचता है वो लास्ट वाला करेक्टर बचता है। इसका मतलब अगर आप जितने भी नंबर ऑफ करेक्टर हैं उसमें से आप सेकंड स्पेस घटा दें तो आपको जो बचा हुआ मिलेगा वो है राव। यानी पहले फॉर्मूले में अगर बात करें तो टोटल करेक्टर में से फर्स्ट स्पेस घटा दें और दूसरे फॉर्मूले में बात करें, यानी यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि आपको दो दो right के फॉर्मूले लगाने पड़ सकते हैं। तो वो कैसे लगेंगे आइए देख लेते हैं। पहले तो आपको टोटल करेक्टर यानी लेंथ जो है उसमें से आपको सेकंड स्पेस माइनस करना है। तो आप देखिए इसमें एरर इसलिए आया क्योंकि इसमें सेकंड स्पेस है ही नहीं, और आप देखें उसमें आ गया है जिसमें आपका सेकंड स्पेस था। लेकिन आप ये देखें कि यहां पर फॉर्मूला ये नहीं लगना था, यहां पर फॉर्मूला लगता total length minus first space. तो यहां पर अगर दो ऑल्टरनेटिव फॉर्मूले लगाने हैं आपको तो आपको यहां पर इस्तेमाल करना पड़ेगा if error का, क्योंकि आप जानते हैं कि आपको जहां पर भी एरर आए वहां पर आप चाहेंगे कि एक ऑल्टरनेटिव फॉर्मूला आप लोग यूज करें। कॉमा लगाइए और कॉमा लगाने के बाद आप लोग यहां पे फिर से लगाइए right फॉर्मूला, और right फॉर्मूला लगाने के बाद आप लीजिए करेक्टर। करेक्टर लेने के बाद आप बताइए कि आपको कितने करेक्टर चाहिए। तो कितने करेक्टर चाहिए, सेम चीज इस बार आपको करना होगा लेंथ में से माइनस आपका फर्स्ट स्पेस, क्योंकि इस बार लेंथ में से आप फर्स्ट स्पेस जब तक माइनस नहीं करेंगे आपका आंसर नहीं आएगा। तो एक फॉर्मूला हो गया आपका। जब आपको पहला आंसर चाहिए था, जब तीन करेक्टर का नाम था, तब आपको क्या करना होता था, लेंथ में से आपको सेकंड स्पेस माइनस करना होता था। लेकिन जब आपका आंसर एरर आ जाता तो आपको right का फॉर्मूला बदलना पड़ता और right के फॉर्मूले में आपको लेंथ में से फर्स्ट स्पेस को घटाना होता। तो दोस्तों इस तरीके से आपका ये दोनों फॉर्मूले आपका एक एरर के अंदर जहां पर एरर आ रहा है तो वैल्यू if error, अगर एरर आती है तो क्या वैल्यू निकलेगी वो आपने बता दिया, और अगर वैल्यू में एरर नहीं आता है तो क्या आना था ये आपने बता दिया। और ब्रैकेट क्लोज करिए, एंटर कीजिए, आप देख सकते हैं ये फॉर्मूला बहुत ही आसानी से कैलकुलेट हो चुका है। आप देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से ये सारे के सारे सेल्स अपने आप निकल आए और आप लोगों को ये बहुत ही सिंपल तरीके से समझ में आ चुके हैं। अब दोस्तों यहां पर एक चीज और है, अगर आप ये हेल्पिंग सेल नहीं बनाते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये सारे फॉर्मूले जो मैंने इनके लिए बनाए थे ये सारे फॉर्मूले आपको उन जगहों पर डालने पड़ेंगे जहां पर मैंने इन सेल्स का रेफरेंस लिया है। जैसे कि मान लीजिए कि अगर मैंने G2 का रेफरेंस लिया है तो यहां पर मुझे लेंथ का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, जहां मैंने F2 का रेफरेंस लिया है वहां मुझे फर्स्ट स्पेस का, सेकंड स्पेस का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, जहां मैंने G2 का रेफरेंस लिया है वहां पर मैं, अ, जो है लेंथ का फॉर्मूला लगाऊंगा, और जहां पे मैंने E2 का रेफरेंस लिया है वहां पर मुझे फर्स्ट स्पेस का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो इसी तरीके से मुझे हर एक सेल को ध्यान से करना होगा। अगर मैं इन हेल्पिंग सेल को नहीं बनाता हूं तो मुझे इन फॉर्मूलों को थोड़ा बारीकी से और थोड़ा ध्यान से समझकर करना होगा, तभी ये फॉर्मूले सही हो पाएंगे। अब दोस्तों मैं आप लोग को एक चीज बताना चाहूंगा कि इन फॉर्मूलों को आप क्यों बना रहे हैं और इसका क्या यूज आप लोग कर सकते हैं, किस डेटा पर आप लोग इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ये देख लेते हैं। कई बार डेटा आपका इस तरीके का होता है, आप देख सकते हैं आपके पास कई सारे मोबाइल नंबर होते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपका मोबाइल नंबर का एक पैटर्न आप लोग बनाते हैं, मान लीजिए आपका कोई डेटा है और उस पर आपका मोबाइल नंबर का पैटर्न कुछ इस तरीके से दिया है, तब आपको मोबाइल नंबर निकालने के लिए क्या फॉर्मूला यूज करना है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे यूज किया है ये फॉर्मूला। आप देखिए यहाँ पर मैंने दो शब्द को ज्वाइन किया हुआ है एंड के साथ, और आप देखिए एंड के साथ जैसे ही मैंने इसे ज्वाइन किया तो यहाँ पर मैंने दोनों कैरेक्टर्स को लिख दिया है। लेकिन अगर मान लीजिए कि इस तरह के नाम हो या मान लीजिए इस तरह के मोबाइल नंबर हो, ऐसे दिए गए हों, दो दो मोबाइल नंबर हो और स्लैश लगा के दिया हो, तब इनका कैसे यूज करना है, आइए एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक आपको सिखाने वाला हूं। यहां पर मान लीजिए इस तरह का मोबाइल नंबर है, क्या आप लोग यहां पर इन मोबाइल नंबर को अलग कर सकते हैं? क्या आपके पास कोई तरीका है कि इन मोबाइल नंबर को उन्हीं फॉर्मूलों से जो आपने अभी अभी सीखे हैं उन फॉर्मूलों से आप इनको अलग कर पाएं और एक फॉर्मूला यहां लगाएं? मतलब मैं चाहता हूं कि हर सेल में अलग-अलग फॉर्मूला लगे या एक ही फॉर्मूले से आप सारा काम कर लें, हो सकता है, लेकिन उसके लिए आपको बहुत बड़ा फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। लेकिन आप चाहें तो यहां पर एक छोटा फॉर्मूला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे, आइए देख लेते हैं। दोस्तों चलिए देखते हैं यहां पर आपको इसे कैसे करना है। इसको करने के लिए आपको सिर्फ एक छोटा सा काम करना है। यहां पर मैंने लगाया हुआ है Filter. Filter लगाने का एक शॉर्टकट होता है कंट्रोल शिफ्ट एल, आप वो करिए। जैसे ही आप कंट्रोल शिफ्ट एल करेंगे यहां पर एक बटन आ जाएगा जिसे Filter बटन बोलते हैं। आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करते ही आप देखेंगे यहां पर आपके वो नंबर्स आ रहे हैं जिन नंबर्स को में डैश नहीं है। तो आप पहले वो नंबर सिलेक्ट कर लीजिए जो नंबर्स नॉर्मल नंबर्स हैं। तो आप देखिए मैंने वो नंबर सिलेक्ट कर लिए जो एक नॉर्मल नंबर है और जैसे ही मैंने उन्हें सिलेक्ट किया तो सिर्फ वही नंबर मेरे को Filter होके दिखाई दे रहे हैं। अब मैं क्या करूंगा, इज इक्वल टू का साइन लूंगा और क्योंकि इन नंबरों को एज it is यहां पे लिखना है तो मैंने एंटर कर दिया और इसके बाद इस फॉर्मूले को कर दिया ड्रैग। इससे होगा ये कि इन फॉर्मूलों को तो ये भर देगा लेकिन बाकी फॉर्मूलों को ये भरेगा नहीं, क्योंकि सिर्फ मैंने Filter कर दिया है। अब देखिए अब इनको हटा देते हैं और बाकी वो फॉर्मूले खोल लेते हैं जिनमें मैंने डैश का इस्तेमाल किया है। तो जिनमें डैश का इस्तेमाल किया है वो फॉर्मूले भी मैंने ओपन कर लिए। अब ओके कर देते हैं तो अब वो फॉर्मूले खुल गए। तो अब इसके अंदर अगर आप फॉर्मूला लगाएं तो यहाँ पर एक ही नंबर है, लेकिन किस तरह से आएंगे, तो Left का फॉर्मूला लगाते हैं, कॉमा लगाएंगे, पांच करेक्टर चाहिए आपको Left के, और एम्परसेंड यानी एंड का साइन लगाएंगे। right के कितने करेक्टर चाहिए आपको, इसी सेल के अंदर right के पांच करेक्टर चाहिए, एंटर कीजिए और आप देख सकते हैं यहां पर फॉर्मूला लग चुका है। अब आप इसे ड्रैग कर दीजिए तो सारे आंसर आपको मिल जाएंगे। इसी तरीके से आप यहां पे देखिए ये भी हो गया आपका। उसके बाद आप चाहें तो ये जो बचे हुए फॉर्मूले इनको भी आप कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, आइए देख लेते हैं। ये तीनों फॉर्मूले मैंने एक साथ लिख दिए और क्योंकि इन तीनों में सिर्फ एक ही फॉर्मूला लग सकता है, वो क्या है मैं आपको बताता हूं। तो चलिए देखते हैं। यहां पर आपको लगाना है Left और आप Left लगाइए। जैसे ही आप लोग Left लगाएंगे इज इक्वल्स टू Left, और Left लगाने के बाद आप यहां से लेंगे कॉमा टेक्स्ट। टेक्स्ट लेने के बाद आप 10 करेक्टर बता दीजिए, सिंपल। आप देखिए यहां पर आपका फॉर्मूला आ चुका है। और सिमिलरली इधर भी आप right लगाइए और right लगाने के बाद आप इसे लीजिए और यहाँ पे 10 करेक्टर बता दीजिए, एंटर कीजिए और आप देखिए आपका आंसर यहाँ पे भी आ चुका है। अब दोस्तों आपने क्या किया, अलग-अलग फॉर्मूले अलग-अलग नंबर्स के लिए लगा दिए। अब आप Filter को हटा दीजिए। जैसे ही आप Filter खोल देंगे, सभी का ओपन कर देंगे, आप देखेंगे आपके सारे आंसर्स आपको मिल चुके हैं और आपका काम आसान हो चुका है। दोस्तों ये था एक पॉइंट। तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर आपके सामने एक डेटा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास एक डेटा है और दूसरा डेटा है। आप लोग को अगर ये पता लगाना है कि कौन सा डेटा इसके अंदर Match कर रहा है तो आप लोग यहाँ पर निकाल सकते हैं इस फॉर्मूले की मदद से। दोस्तों ये फॉर्मूला कैसे लगा आप लोग पहले ये देखिए। ये फॉर्मूला बहुत ही कमाल का है और इस फॉर्मूले से आपको ये पता चल जाता है कि कौन सा डेटा, कितना डेटा है आप लोगों का डेटा टू में जो डेटा वन में भी रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो दोस्तों आइए सिमिलर डेटा को पहचानने के लिए Count का एक ऐसा तरीका आप लोग यूज कर सकते हैं। इसके अंदर आपको लगाना पड़ेगा Match और Count दोनों। कैसे लगेगा ये दोनों, आइए देख लेते हैं। Match के अंदर आप लोगों को सबसे पहले तो क्या करना होगा, लुकअप वैल्यू को लेना होगा। लुकअप वैल्यू आपका ये रहेगा क्योंकि आप लोग इसको देख रहे हैं, किस डेटा में देख रहे हैं आप ये बताइए। तो यहां पर आप लोग को लुकअप एरे ये लेना है कि इस डेटा में देख रहे हैं, और क्योंकि आप लोग एकदम एग्जैक्ट देख रहे हैं तो यहां पर आपको जीरो पुटअप करना पड़ेगा। तो जीरो इसलिए पुटअप करते हैं क्योंकि आपको एकदम एग्जैक्ट देखना है वही नाम। तो यहां पर आप लोगों ने पहले बोला कि लुकअप करना है आप लोगों को इन नामों को। दूसरा आपने पूछा कि लुकअप कहां करना है इन नामों में, तो फिर आपने पूछा क्योंकि एग्जैक्ट देखना है तो आप लोगों ने यहां पे कर दिया जीरो। और क्योंकि ये अगर इस तरीके से आप लोग लगाते हैं तो आप लोग को देखिए क्या आंसर मिलता है। अगर मैं सिर्फ इसको इसी को लगाऊं और यहां पे Count ना लगाऊं तो आप देखें आपको मिलता है सात, क्योंकि वो सातों चीजों को बता रहा है उसके अंदर। और अभी आपको करना है Count, तो आप यहां पे करिए Count, और Count लगाने के बाद आपको एक शॉर्टकट ट्रिक करनी है। अब इसने क्या किया, जैसे ही मैं Count लगाऊंगा और एंटर करूंगा तो इसने मेरे को Count करके सिर्फ एक ही आंसर दिया। और इसका कारण क्या है, एक इसलिए दिया क्योंकि इसने सिर्फ एक को ही गिना, वो भी पहली लाइन में गिना। अगर मैं यहां पर सिर्फ एंटर प्रेस कर दूंगा तो ये आंसर नहीं देगा। और आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हैं, लेकिन आपको सिर्फ एक शॉर्टकट प्रेस करना पड़ेगा, वो है कंट्रोल शिफ्ट एंटर। जैसे ही आप ये प्रेस करेंगे, ये एक Special Key Stroke होता है। जब आप लोग ये मारते हैं तो इसके अंदर आपका डेटा इस तरीके से Filter हो जाता है जो डेटा इसमें दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों ये ट्रिक बहुत कमाल की है। अगर आप लोगों को कुछ ऐसा डेटा मिल जाए और आप लोग को एक डेटा को दूसरे डेटा में ढूंढना है कि कितने डेटाज हैं जो दोनों में सिमिलर हैं, तो आप लोग इस तरीके से Count Match ढूंढ सकते हैं और लगा सकते हैं। दोस्तों ये ट्रिक बहुत ही कमाल की थी। आपको ये ट्रिक कैसी लगी मेरे को ज़रूर कमेंट में लिखें और आप लोग आ, मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching my video. Have a wonderful day दोस्तों। Happy learning, bye.